यूनिट सेवन यूनिट सेवन को अगर समझना है तो देखो क्या नेम है यूनिट सेवन का। Political Institution India, Bharat में राजनीतिक संस्थान। अब राजनीतिक संस्थान से क्या मतलब है? ऐसे इंस्टीट्यूशन जो पॉलिटिकल इश्यूज पर काम कर रहे हैं। पॉलिटिक्स क्या है? स्टेट, यानी कि गवर्नमेंट किन किन स्ट्रक्चर्स पे काम कर रही है, इसको हमें समझना है यूनिट सेवन से। अब गवर्नमेंट के लिए सबसे मेन बेस क्या है? कौन बताता है कि गवर्नमेंट में किस तरीके के स्ट्रक्चर होंगे, किसके पास कितनी पावर होगी, क्या बताएगा? कॉन्स्टिट्यूशन। क्या बताएगा भाई? कॉन्स्टिट्यूशन। तो यानी यूनिट सेवन में हमें कवर करना है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, पहली चीज, ठीक है। अब क्या क्या कवर करना है? सबसे पहले historical background and making of Indian constitution. क्या इतिहास रहा हमारा, कहाँ से स्टार्ट करेंगे? ऐसा पहला स्टेप जब पहली बार कंट्रोल करने के लिए कोई एक्ट आया हो जो इस फॉर्मुलेशन की तरफ हमें लेकर गया हो, तो ऐसा एक्ट कौन सा था? रेगुलेटिंग एक्ट। तो जब हम हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पढ़ते हैं तो हम इसे ना दो अलग पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। एक हमारा होता है कंपनी रूल और एक हमारा होता है क्राउन रूल। तो इसको बोलते हैं हम कंपनी का शासन, इसको बोलते हैं ताज का शासन। क्या हुआ था पहले हमें पता है, ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, कंपनी ट्रेड करने आई थी, उसने कुछ एरियाज लिए, वहां के सिविल रेवेन्यू मैटर सॉल्व करने शुरू किए। ब्रिटिश पार्लियामेंट को जब ये बात पता चली तो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने कंपनी को कंट्रोल करके अपना यहाँ पर कंट्रोल स्टार्ट किया। तो वो जो कंट्रोल जो क-, किसने किया है? पार्लियामेंट ने, बट कंपनी के थ्रू, उस कंट्रोल को हम बोलते हैं कंपनी रूल। फिर 1858 के रिवोल्ट के बाद, 57 के रिवोल्ट के बाद 1858 में हमारे यहाँ पर क्या आ गया? क्राउन। वही 57 की क्रांति के बाद ब्रिटिशर्स को रियलाइज हो गया कि अब कंपनी के बस की बात नहीं है, तो उन्होंने कहा कि हम रूल करने नहीं आ रहे, हम तो इंडिया को गुड गवर्नेंस सिखाने आ रहे हैं। And they came to India with the crown name. तो यहाँ पे आ गया क्राउन रूल। तो 1857 से पहले कंपनी रूल और उसके बाद में क्राउन रूल टिल 47, जब तक इंडिपेंडेंस नहीं। ठीक है भाई, तो ये हमें पढ़ना है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। इसके बाद मेकिंग, मेकिंग में क्या आएगा? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, संविधान सभा।
संविधान सभा कैसे बनी, उसमें कौन कौन से अलग अलग कमेटीज बनी, कौन सी कमेटी के कौन से हेड थे, कब कब मीटिंग्स हुई, किस मीटिंग में क्या डिसाइड हुआ, कितने दिन लगे, आखिरी में क्या बिल्स आए, उन बिल में कितनी ड्राफ्टिंग हुई, क्या अमेंडमेंट्स हुए, कौन ड्राफ्ट कर रहा था, कि कौन कौन मेंबर्स थे। मेन ड्राफ्टिंग कमेटी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके कौन थे चेयरमैन, अंबेडकर जी, ठीक है। तो इस चीज को हमें समझना है और इस ये आपका पहला पॉइंट कवर होता है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और मेकिंग ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। इसके बाद में अब कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्ट कर, प्रियम्बल, प्रस्तावना। Is preamble a part of constitution? Yes, preamble आपके कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है। ये आपको बताता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से प्रिंसिपल फॉलो होने वाले हैं, ठीक है। तो इसके अंदर कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं, उनको एक प्रॉपर ऑर्डर में समझना है, उस टर्मिनोलॉजी से क्या मतलब है उसको समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और प्रियम्बल के ऊपर कुछ केसेस हुए जिन्होंने कुछ ने बोला कि भाई प्रियम्बल को पार्ट मानना चाहिए, कुछ ने बोला प्रियम्बल को पार्ट नहीं मानना चाहिए, तो वो केसेस भी हमें स्टडी करने। फिर उसके बाद में फंडामेंटल राइट्स, फंडामेंटल राइट्स मौलिक अधिकार, ठीक है भाई। तो ये अगर आर्टिकल वाइज अगर आप चलो तो आर्टिकल 1 टू 4 यूनियन टेरिटरीज की बात करता है, आर्टिकल 5 टू 11 सिटीजनशिप की बात करता है, एंड then 12 to 35 fundamental rights की बात कर। तो वो हमें यहाँ पर पढ़ना है। आर्टिकल पढ़ने हैं, आर्टिकल के सबसेक्शंस पढ़ने हैं, कौन सा फंडामेंटल राइट क्या चीज इम्प्लीमेंट करता है, कब करता है, क्या एक्सेप्शंस है, हर चीज पढ़नी है। ऐसा नहीं कि ऊपर से पढ़ लिया भाई आर्टिकल 14 राइट टू इक्वालिटी बात खत्म, नहीं, आपको एक एक चीज। आर्टिकल 14 क्या कह रहा है, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, तो भाई उसका मतलब क्या है, सबके साथ इक्वल ट्रीटमेंट, तो उसका मतलब क्या है, और एक्सेप्शंस कहाँ कहाँ हैं, हर एक चीज डिटेल में पढ़नी है क्योंकि इन डेप्थ क्वेश्चन आएँगे यहाँ से। DPSP, directive principles of state policy, राज्य नीति के लिए निर्देशक सिद्धांत। एक स्टेट अपनी पॉलिसीज कैसे बनाएगी उसके लिए कुछ डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, एक डायरेक्शन तय की है कि तुम ये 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 चीजें तुम्हें करनी है, करनी चाहिए। फंडामेंटल राइट्स क्या है कि भाई अगर ये वायलेट हुए तो we can go to Supreme Court, we can go to High Court, but for DPSP you can not go anywhere, they are just the direction.
कि भाई स्टेट को इस तरीके से काम करना चाहिए। पर मान लो अगर वो नहीं कर पा रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि चलो भाई सुप्रीम कोर्ट चलो कि डीपीएसपी नहीं हो रहा है। बट फंडामेंटल राइट्स अगर वायोलेट होते हैं then you can go to Supreme Court according to article 32 and according to article 226 you can go to high court. तो ये जस्टिसिएबल है but they are non justiciable. तो इस तरीके से हर चीज को समझना है। इसीलिए अगर हम समझे स्टेट के पॉइंट ऑफ व्यू से तो फंडामेंटल राइट्स उनके लिए नेगेटिव हो गए क्योंकि वो वहां पर इंटरफेयर नहीं कर सकते, और डीपीएसपी उनके लिए पॉजिटिव हो गए क्योंकि वो उन्हें बता रहे हैं कि उन्हें क्या करना चाहिए। तो इस तरीके से हमें केवल ऐसा नहीं कि बस पढ़ लिए ये डीपीएसपी है बात खत्म, उनके अंदर से क्या इंटरप्रिटेशन निकलती है उसकी अंडरस्टैंडिंग बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। फिर उसके बाद में बेसिक स्ट्रक्चर डिबेट। अब ये हमने पता है कि भाई ये केस स्टार्ट कैसे हुआ कि क्या पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर सकती है या नहीं। तो पहले बोल दिया कि भाई कर सकते हैं, फिर गोलकनाथ केस में बोला कि कुछ कर सकते हैं, फिर केशवानंद भारती केस में बोला कि भाई बेसिक स्ट्रक्चर को छेड़ नहीं सकती। बट अब पॉइंट ये है कि बेसिक स्ट्रक्चर में क्या आएगा और बेसिक स्ट्रक्चर में क्या नहीं आएगा, उसको लेकर कई सारे केसेस हैं जो हमें पढ़ने हैं बेसिक स्ट्रक्चर डिबेट के अंदर। इसके बाद है यूनियन। भाई तीन हम स्ट्रक्चर पढ़ते हैं ना हमारा, यूनियन, स्टेट और लोकल, केंद्र, राज्य और ग्राम। अब ये तीनों स्तर हमें समझने हैं। अगर हम यूनियन की बात करते हैं तो बेसिकली स्ट्रक्चर कितने में डिवाइडेड है, तीन में ही तो है, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, विधायपालिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। लेजिस्लेचर का काम क्या है, कानून बनाना। एग्जीक्यूटिव का काम क्या है, कानून लागू करना। और जुडिशरी का काम क्या है, चेक एंड बैलेंस बनाए रखना। तो अब अगर हम यूनियन की बात करें, केंद्र की बात करें, केंद्र के अंदर विधायक काम कौन कर रहा है, विधायपालिका क्या है, संसद, पार्लियामेंट। पार्लियामेंट क्या कर रही है, कानून बना रही है। तो लोकसभा, राज्यसभा एंड प्रेसिडेंट मिलकर क्या बनाते हैं, पार्लियामेंट बनाते हैं। वो हमें इसके अंदर समझना है, हर चीज समझनी है, कुछ नहीं छोड़ सकते। फिर पार्लियामेंट्री कमिटीज वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार क्वेश्चन पूछता है, पढ़नी ही पढ़नी है। पार्लियामेंट्री टूल्स पढ़ने हैं, पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस पढ़ने हैं, छोड़ना कुछ नहीं है, सब पढ़ना है, क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। एग्जीक्यूटिव में क्या आएगा, अगर आप यूनियन एग्जीक्यूटिव पढ़ने लगो तो क्या आएगा, प्रेसिडेंट आएंगे ही आएंगे, प्राइम मिनिस्टर आएंगे, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर आएंगे। ये सारी चीजें आपको किसमें पढ़नी है, एग्जीक्यूटिव में पढ़नी है। अगर यूनियन के जुडिशरी की बात करूं तो सुप्रीम कोर्ट, क्या पढ़ेंगे हम जुडिशरी में, सुप्रीम कोर्ट।
कि भाई कितने जजेस हैं, कैसे अपॉइंट होते हैं, क्या पोजीशन है, कैसे हटा सकते हैं, हटा सकते भी हैं कि नहीं हटा सकते, एडहॉक जजेस कौन है, यहाँ पे जो आपका कोरम होता है वो क्या होता है, प्रोटम स्पीकर क्या होते हैं, अगर यहाँ पे एडहॉक पे रखा है तो कैसे रखा है, हर चीज़ आपको यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर समझनी है। कुछ टर्म्स है, जैसे मैंने अभी प्रोटम स्पीकर बोला वो पार्लियामेंट से जुड़ी है, तो समझना है कि वो टर्म किनके लिए यूज हो रही है, किनको बुला रहे हैं हम, एडहॉक जजेस है, किनको बोल रहे हैं, कहाँ से बुला रहे हैं, हर एक चीज पे सवाल बन सकता है, हर एक चीज समझनी है। इसी तरीके से स्टेट, राज्य, राज्य क्या अगर विधायपालिका यानी लेजिस्लेचर समझे तो क्या है, legislative assembly and legislative council, विधानसभा और विधान परिषद, और इनके साथ कौन जुड़ेगा, गवर्नर, है ना, राज्यपाल। लेकिन अब समझना क्या है, लोकसभा राज्यसभा बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों के दोनों, खासकर जब ऑर्डिनरी बिल है, सामान्य विधेयक में दोनों के पास समान शक्तियां हैं, equal powers. But in state हर जगह पर तो लेजिस्लेटिव काउंसिल है ही नहीं, क्योंकि मैंडेटरी है ही नहीं। लेजिस्लेटिव असेंबली मैंडेटरी है, सब जगह पर है, बट बाई कैमरलिज्म स्टेट्स के अंदर मैंडेटरी नहीं है, तो हर जगह पर लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं है। तो ये समझना है कहाँ है, कहाँ नहीं है, कहाँ बनी, कहाँ पर अब खत्म हो गई, किसके द्वारा बनाई जाएगी, कौन परमिशन देगा, क्या लेजिस्लेटिव असेंबली में कितने लोग होंगे, लेजिस्लेटिव काउंसिल में कितने लोग होंगे। जैसे जब लेजिस्लेटिव काउंसिल का पढ़ोगे ना कॉम्पोजिशन, तो one by three, one by three, one by twelve, one by twelve, one by six, इस तरीके से अलग अलग जगह से लोग आते हैं, ठीक है। तो ये चीजें हमें समझनी है, डिटेल में समझनी है। फिर एग्जीक्यूटिव में सेम, जैसे वहां पे आप प्राइम मिनिस्टर पढ़ रहे हो तो यहाँ चीफ मिनिस्टर पढ़ लोगे, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है ही। और जुडिशरी में वहां सुप्रीम कोर्ट पढ़ा है तो यहाँ हाई कोर्ट पढ़ोगे। साथ साथ में जब हम जुडिशरी कवर करेंगे तो हम कुछ चीजें और कवर करेंगे, जैसे कि जुडिशियल एक्टिविज्म, ठीक है, कि आजकल न्यायिक सक्रियता बढ़ रही है भाई। जुडिशरी का काम नहीं है कानून बनाना, तो पार्लियामेंट का काम है, लेकिन कई बार जुडिशरी ऐसा डिसीजन दे देती है कि वो अपने आप ही क्या बन जाता है, लॉ बन जाता है। दिस इज जुडिशियल एक्टिविज्म, कि जो काम उस ऑर्गन का नहीं है फिर भी वो ऑर्गन कर रहा है, तो उस चीजों को भी हमें यहीं पर कवर कर लेना है। फिर नेक्स्ट है फेडरलिज्म, संघवाद।
अब भाई इसको समझना है ये होता क्या है। फेडरलिज्म, पावर डिवाइड जब होती है सेंटर और स्टेट के बीच, division of power between centre and state, केंद्र व राज्य के बीच में शक्तियों का विभाजन। अब इसके अंदर कई सारी टर्म्स यूज होती हैं। एक होता है सिमेट्रिकल फेडरलिज्म, एक होता है असिमेट्रिकल फेडरलिज्म। सिमेट्रिकल क्या हुआ कि सेंटर ने स्टेट्स को सेम पावर दी है कि भाई प्रत्येक राज्य के पास सेम ही शक्तियां हैं। लेकिन जब आप अलग-अलग राज्यों को अलग-अलग तरीके से ट्रीट करते हो, जैसे हमने क्या, अगर अब की बात छोड़ दो, पहले क्या था कि भाई इसको स्पेशल स्टेटस दे दिया, कुछ जैसे अगर आपके पंचायत राज की बात करें तो कई सारी स्टेट्स हैं जो उससे एग्जाम्प्टेड है, किसी को अलग से एक्सेप्शंस दे दी, किसी को एग्जाम्प्ट कर दिया। तो ऐसा है हमारे साथ, क्योंकि हमारे यहाँ डाइवर्सिटी बहुत है, तो हमने कुछ कुछ स्टेट्स को कुछ कुछ स्पेशल राइट्स दिए हैं, कुछ कुछ स्टेट को एग्जाम्प्टेड रखा है कुछ कुछ चीज़ों से। तो इसका मतलब सबके साथ हम सेम तो नहीं करते, हमने तो अलग अलग स्टेट्स के साथ अलग अलग चीज़ें करी हैं। तो ये क्या हो गया, एसिमेट्रिकल फेडरलिज्म, कि yes we have divided powers, but powers का डिवीजन एकदम बिल्कुल इक्वल नहीं है। हाँ इक्वालिटी है, मगर हमने कुछ चीजों में चेंजेस करे हैं according to the need, interest and context. तो इसको क्या बोलेंगे, एसिमेट्रिकल फेडरलिज्म। कैसे है, कौन सी स्टेट के पास स्पेशल राइट्स हैं, किस तरीके से डिफरेंट है, ये सारी चीज यहाँ पर पढ़नी है। और साथ ही में यहीं पर आप पढ़ लोगे स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन है कि कैसे कैसे अलग-अलग स्टेट्स का ऑर्गेनाइजेशन हुआ है, कैसे कैसे अलग-अलग राज्य बने हैं, कब बने हैं, कैसे बने हैं, किस परिस्थिति में बने हैं, हर एक चीज आपको कवर करनी है। फिर है लोकल गवर्नमेंट। अब लोकल गवर्नमेंट क्या है, स्थानीय सरकार, पंचायत और municipalities. Seventy third and seventy fourth amendment hundred one percent question paper में मिलेगा ही मिलेगा। हो ही नहीं सकता कि पेपर में सेवेंटी थर्ड सेवेंटी फोर्थ पे सवाल ना दे, देगा ही देगा। और देगा भी ऐसा कि हमें लगेगा अरे पढ़ा तो था लेकिन समझ नहीं आ रहा, क्योंकि वो पूछेगा एक एक प्रोविजन कि क्या सेवेंटी थर्ड ने कुछ प्रोविजंस दिए हैं जो मैंडेटरी हैं, कुछ हैं जो वॉलेंट्री। मैंडेटरी मतलब ये सबको ही करने हैं, वॉलेंट्री आपकी इच्छा पे। जैसे अब मैंडेटरी क्या है कि आपको एस सी एस टी को रिजर्वेशन देना है, पर वॉलेंट्री क्या है कि बैकवर्ड क्लासेस का आप देख सकते हो आपको देना है या नहीं देना। अब यही दे देगा कि बैकवर्ड क्लासेस का वॉलेंट्री है या मैंडेटरी है। तो एक एक प्रोविजन को स्टडी करना है कि भाई ऐसा नहीं कि ऊपर से पढ़ लिया, अच्छा ये आया, ये ये कमिटीज थी, ऐसा ऐसा हुआ, नहीं, वही मैं बोल रही हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन को डिटेल्ड स्टडी करना है भाई, ऊपर ऊपर से नहीं पढ़ना है। तो यहाँ पे हम पंचायत और म्यूनिसिपैलिटीज पढ़ेंगे, सब कुछ पढ़ेंगे पंचायत के अंदर। Balwant Rai Mehta committee, Ashok Mehta committee, G V K Rao, L M Singhvi, हर एक कमेटी पढ़ेंगे। फिर उसके बाद कैसे सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट बिल पास हुआ पढ़ेंगे, उसके अंदर क्या प्रोविजंस हैं पढ़ेंगे, उसके अंदर क्या ऑब्स्टेकल्स है पढ़ेंगे, कौन से स्टेट इससे एग्जेम्प्टेड हैं, पीसा एक्ट क्या है, वो सारी चीज़ें यहाँ पढ़ेंगे। और फिर म्यूनिसिपैलिटीज सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट पढ़ेंगे। फिर है कुछ कमीशंस और अदर बॉडीज। अब कई सारी इंपॉर्टेंट कमीशंस हैं जो हमें पढ़नी है, जैसे कि एक अगर ऑफिस की बात करें तो क्या है, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, फिर आप इसी तरीके से अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है, अकाउंटेंट है, एक लॉयर है, तो वो समझना है हमें। फिर election commission, finance commission, election commission के साथ साथ इलेक्शंस की पूरी डिटेल भी पढ़ेंगे। इलेक्शन कैसे होते हैं, क्या इलेक्शन मैकेनिज्म्स हैं, क्या इलेक्टिव रिफॉर्म्स हैं और इलेक्शन कमीशन क्या क्या काम करती है। इसी तरीके से फाइनेंस कमीशन जब पढ़ेंगे तो सेंटर और स्टेट के फाइनेंस रिलेशंस भी पढ़ेंगे कि टैक्स का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है, फाइनेंस कमीशन क्या डिसाइड करती है, कैसे डिसाइड करती है। इसके बाद national commission on schedule caste and national commission on schedule tribe, ये कमीशन है जो बताती है कि भाई एडवाइजरी बॉडीज है बेसिकली कि क्या बेटर चीजें करनी चाहिए एस सी एस टी के लिए। इसी तरीके से वुमन पर भी है और माइनॉरिटीज पर भी है। National commission on women, national commission on minorities and human rights, मानव अधिकार पर। तो ये जब आप कमीशंस पढ़ेंगे, कमीशन का आर्टिकल, अब जैसे इस बार क्वेश्चन आया था इलेक्शन कमीशन अगर आप पढ़ोगे तो उसका आर्टिकल पढ़ लिया, लेकिन ऐसा नहीं कि भाई अगर 324 है तो बस 324 पे छोड़ दिया, नहीं, 324, 325, 326, 327, 328, 329, 330, जब तक उस कमीशन के आर्टिकल्स चल रहे हैं आप सारे पढ़ेंगे। इस बार क्वेश्चन आया था आर्टिकल 328 पे, तो हम तो, तो बस 324 पढ़ के छोड़ देंगे, लेकिन ऐसा नहीं रहता। जितने उसके आर्टिकल का बार है, चाहे वो कहीं से शुरू होके कहीं खत्म होता है, आपको एक एक आर्टिकल पढ़ना है। इसी तरीके से फाइनेंस कमीशन, फिर एस सी एस टी, फिर women, minorities and human rights, फिर इनका कंपोजिशन कि कौन कौन इसके अंदर है, कितने मेंबर्स है, कहाँ से आएंगे, अपॉइंटमेंट कैसे होगा, फिर इनकी पावर, इनके पास क्या पावर है और इन्हें क्या फंक्शंस परफॉर्म करने हैं। तो एक एक चीज आपको डिटेल के अंदर यहाँ से पढ़नी है।
साथ ही साथ इमरजेंसी पावर्स पढ़नी है तो आप जब प्रेसिडेंट पढ़ रहे होंगे साथ में ही वहीं पर कवर कर लेना है इमरजेंसी पावर। तो एक तरीके से पूरा कॉन्स्टिट्यूशन आपको स्टडी करना है। अब जैसे आजकल क्वेश्चन पूछ लेते हैं, किसने बोला कि इंडियन कॉन्स्टिट्यू इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन या इंडिया एक क्वाजी फेडरल स्टेट है, तो केसी वियरे ने बोला, तो ग्रैनविल ऑस्टिन ने क्या बोला। इस तरीके से क्वेश्चंस बनते हैं, इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, ये इसके बारे में किसने बोला, तो कुछ भी छोड़ना नहीं है। तो बुक्स है कुछ जो आप रेफर कर सकते हैं, बट अंडरस्टैंडिंग के लिए आपको बहुत डीपली चीज़ों को समझना होगा। बट हाँ, कुछ चीज़ें हैं जहाँ से आप थोड़ा बहुत देख सकते हैं, जैसे ऑफ कोर्स लक्ष्मीकांत इंडियन पॉलिटी और बी एल फाड़िया की किताब है जो इंडियन गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स, वो आप इसके लिए देख सकते हैं। तो इस तरीके से पढ़ना है आपको यूनिट सेवन। Thank you.